आए एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखते हैं कि कंसिडरेशन को कैसे कैलकुलेट किया जाता है। A Limited acquired 80% of 3 million issued ordinary shares of B Limited. तो आपने 3 मिलियन नहीं खरीदे, 80% ऑफ दैट, और 80% बनता है 2.4 million on 1st March 2020. The consideration for each share comprise, यानी आपने वो जो 2.4 मिलियन शेयर ख़रीदे हैं, हर शेयर के बदले में आपको एक रुपया बीस पैसे कैश में देना है, plus 2 shares of A Limited, और ए लिमिटेड अपने कंपनी के 2 शेयर उसके एक शेयर के बदले में। आप कहेंगे ये कैसे पॉसिबल है? भाई देखिए, ज़रूरी नहीं है कि हमारी कंपनी का शेयर 10 रुपये का है तो जो दूसरी कंपनी ख़रीदने जा रहा है उसके शेयर की कंपनी वो है ही 10 रुपये उसकी पार वैल्यू, यानी 10 रुपये नॉर्मल हमारे यहाँ है, लेकिन कुछ कंपनियाँ हैं जिनकी पार वैल्यू 20 रुपये भी है, 100 रुपये भी है। तो अगर आप 20 रुपये वाली कंपनी का शेयर ख़रीद रहे हैं तो उसको आप अपना 10 रुपये वाला शेयर तो नहीं देंगे। तो इसलिए फिर वो कह रहा है कि आपने 2 शेयर्स देने, एक के बदले में 2, तो 2.4 के बदले में आपको डबल शेयर्स देने पड़ेंगे। On A Limited share are on first February, यानी ए के जो अपने शेयर्स है मार्केट में बिक रहा है एक रुपये पचास पैसे का जब आपने शेयर खरीदा। अब और एक देख लें, तो मैं ये अज्यूम कर रहा हूँ कि उसका शेयर 1 रुपये का था, क्योंकि मेंशन तो नहीं किया यहाँ, लेकिन ऑब्वियसली अगर वो एक रुपये पचास पैसे में बिक रहा है तो वो उसकी पार वैल्यू 1 रुपया होगी। ये है ऑन फर्स्ट मार्च। उसके बाद उसकी शेयर की वैल्यू बढ़ जाती है, may be because of group, लेकिन आपने लेना है जिस डेट को आप एक्वायर कर रहे हैं उस डेट को उस शेयर की वैल्यू क्या है। तो अब आप देखें, 2 शेयर को अगर एक रुपये पचास पैसे से मल्टीप्लाई तो 3 रुपये बनता है। एक रुपया बीस पैसे कैश और 3 रुपये के शेयर्स आप उसको दे रहे हैं। There is a contingent payment of 1 million after 1 year. The rate of interest is 10%. ये रेट हमेशा से, जिसको हम इफेक्टिव रेट कहते हैं, ये दिया ही गया होता है, नॉर्मली दिया गया होता है। तो आपने जो एक साल के बाद 1 मिलियन पे करना है तो आपने उसकी प्रेजेंट वैल्यू भी निकाल गई है, उसको भी शामिल करना है। इसी तरह इसमें professional fee pay to external legal adviser, आपने किसी को हायर किया है और उसको आपने एक फ़ीस पे की है तो वो भी उस कंसिडरेशन का हिस्सा बनेगी। लेकिन अगर आपको कुछ खर्चा करना पड़ रहा है after the acquisition to manage that subsidiary, उसको ऑर्गेनाइज करने में, तो वो इसमें शामिल नहीं होगा, याद रखें, बिकॉज वो डेट के बाद है। जब तक आप ख़रीद नहीं लेते उसके बाद में जो खर्चा है वो नहीं, पहले पहले जो भी खर्चा आपको करना पड़ रहा है टू एक्वायर दैट कंपनी, वो उस कंसिडरेशन का हिस्सा बनेगी।
अब इसकी कैलकुलेशन देखें, सिंपल है। What is the fair value of consideration in respect of this acquisition for inclusion in A's Limited financial statement for the year ending thirty first March twenty, यानी एक महीना बाद में ही आपका अकाउंटिंग ईयर एंड हो रहा है, तो आपको अपनी बैलेंस शीट में दिखाना पड़ेगा कि हमने इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट की है तो कितने पैसों की इन्वेस्टमेंट की है। देखिए number of shares first of all 2.4 million और एक रुपया बीस पैसे आपने कैश में दिए, तो कैश पेमेंट 2.880 मिलियन और शेयर जो इशू किया आपने 2.4 मिलियन को दो से मल्टीप्लाई किया तो नंबर ऑफ शेयर आ गए, और शेयर की जो मार्केट वैल्यू है उस डेट को 1.5 है तो 7.2 मिलियन ये हो गया। प्रोफेशनल फ़ी जो आपने चार लाख की पे की है वो आ गया, और जो आपने कंटिंजेंट पेमेंट करनी है साल के बाद उसकी प्रेजेंट वैल्यू 909 आ गई। तो टोटल कंसिडरेशन जो है वो आपको 11.38 मिलियन पे करना है। अब क्वेश्चन ये है कि इसके अगेंस्ट हमें जो कंपनी ख़रीद रहे हैं उसके नेट एसेट्स की वर्थ क्या है और उसमें भी आपका शेयर कितना है। तो देखिए, if the fair value of net assets of B on first March is 12 million, तो आप 12 मिलियन का अपना हिस्सा जो है 80% निकालें तो गुडविल कितनी बनेगी। आपने 9.6 मिलियन आपका हिस्सा बना, तो डिफरेंस जो है 11.389 मिलियन का और 9.6 मिलियन का, the difference is your goodwill on consolidation. तो अगर आप ज़्यादा पे कर रहे हैं फेयर वैल्यू से तो आपको गुडविल का पे कर रहे हैं। और इसी तरह अगर उसकी नेट प्रेजेंट जो नेट एसेट्स हैं वो 10 मिलियन के हैं तो इसमें तो आपका हिस्सा बनता है 80% विच इज़ 800,000। तो इसमें आप देखें इलेवन थ्री एट नाइन का और फिर एट, एट मिलियन का जो डिफरेंस है वो 3.389 मिलियन, तो ये आपको नेगेटिव, आपको ज़्यादा नहीं बल्कि आपको नेगेटिव गुडविल बन गई। तो this is how basically the consideration and the consideration matching with the matching with the assets you acquire. So goodwill or negative goodwill you need to calculate. Thank you very much.